नमस्कार बच्चों आज की हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत हैं बच्चों आज हम बढ़ेंगे हिंदी पाठ माला गुंजन पाठ साथ क्रिकेट का खेल बच्चों क्रिकेट का नाम सुनते ही आप सबको अच्छा लगता है क्योंकि आप सबको क्रिकेट का खेल बहुत पसंद आता है आईए पढ़ते हैं बातों बातों में सचिन तंदुलकर का नाम सुनते ही आपको किस खेल की याद आती है बच्चों जब आप खेल के बारे में सुनते हो और उसके बाद सचिन तंदुलकर का नाम सुनते हो तो आपके दिमाग में किस खेल की याद आती है बच्चों वो खेल है क्रिकेट का तो सचिन तंदुलकर का नाम आते ही हमें क्रिकेट का खेल याद आता है बोल के परियोग से कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं? बच्चों, बोल के परियोग से आप कौन-कौन से खेल खेलते हैं? बोल के परियोग से क्रिकेट, होकी, बॉली बॉल, आधी अनेक खेल हैं जो खेले जाते हैं इस पार्ट में क्रिकेट के खेल का इतिहास और उसके विशे में जानकारी दी गई है क्रिकेट एक लोग प्रिय खेल तो है ही साथ ही वे मनुश्य को बहुत कुछ सिखाता भी है जो खिलाडी टीम के अनुशाशन में रहकर आतम विश्वास से खेलता है वही सच्चा खिलाडी होता है आईए अब इस पार्ट को पढ़ते हैं भारत में क्रिकेट के खेल का आरण पिछली स्ताब्दी में हुआ पिछले कुछ वर्षों से भारतिय क्रिकेट टीम की गिंती दुनिया की चोटी की टीमों में की जाने लगी यानि की टॉप की टीमों में हमारे भारतिय टीम की गंडना होने लगी यह खेल दो टीमों के बीच खेला जाता है और हाड टीम में 11 खेलाडी होते हैं क्रिकेट की ग्राउंड पर घास लगी होती है पहले मैदान तयार करने के लिए कच्चे मैदान पर नारियल या पटसन की चटाई बिचा कर उस पर कीले ठोक दी जाती थी लेकिन अब घास के मैदान पर ही खेल होता है यानि कि बच्चों जो पहले क्रिकेट के खेल का मैदान होता था उसको नारियल और पटसन की जटाई बिछा कर तियार किया जाता था लेकिन आधुनिक समय में इसे घास पर ही खेला जाता है क्रिकेट की सबसे परमुक चीजे हैं बल्ला और गेंद किसी भी टीम में दो तरह के खिलाडी होते हैं कुछ वे जो बल्ले बाजी अच्छी कर लेते हैं और कुछ वे जो गेंद बाजी करना जानते हैं गेंद बाज दो परकार के होते हैं जीने फास्ट बोलर और स्पिनर के नाम से जाना जाता है परतेक टीम का एक खिलाडी विकेट कीपिंग का मोर्चा संभालता है किनी दो टीमों के बीच मैच आराम होने से पहले सिक्का उचाल कर टोस किया जाता है बच्चों आप देखते हो आपकी विधाले में भी जब कोई टूर्णामेंट या खेल होते हैं तो सिक्का उचाल कर उसका टोस किया जाता है विजित टीम के कप्तान को बैटिंग या फिल्डिंग चुनने का अवसर दिया जाता है फिल्डिंग करने वाली टीम के साथ सभी खिलाडी मैधान में आते हैं जबकि बैटिंग करने वाली टीम के केवल दो खिलाडी यह खेल ओवर संक्या पर निर्धारित होता हैं, यनकी इसकी जो ओवर की संक्या वो निर्धारित होती हैं, और एक ओवर में छे गेंदे फेकी जाती हैं। और टीटवन्टे जिसमें 20-20 ओवर खेलने होते हैं। टेस्ट मैच में क्रिकेट खिलाडी की पुशाग, सफेद कमीज, सफेद पतलून, उनके मोटे सफेद मोजे और क्रिकेट के सफेद बूट होते हैं। इन बूटों के नीचे कीले लगी होते हैं, जिससे घास के मैदान पर उनकी अच्छी पकड बनी रहें। तो बच्चों, आज हमने क्रिकेट के खेल क्या इतिहास जाना। इस पार्ट का शेश भाग हम अगले लक्चर वीडियो में पढ़ेंगे। आप इस लक्चर वीडियो को ध्यान से सुनिए और समझीए। धन्यवाद।